हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है आज की इस वीडियो में। तो आज मैं आपको afghani salwar यानी कि Afghani plazo की कटिंग एंड स्टिचिंग के कुछ खास टिप्स बताऊंगी। बिगनर्स भी इस तरीके से अपनी afghani salwar या Afghani plazo की कटिंग एंड स्टिचिंग आसानी से कर सकते हैं। तो आपका ज़्यादा टाइम ना लेते हुए हम आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैंने ये दो मीटर फैब्रिक लिया है, जिसे ऐसे मैंने फोर साइड में फोल्ड करके रख लिया है। ये इसकी खुली वाली साइड है और ये इसकी बंद वाली साइड है। तो अब हमें ना ऊपर की तरफ ऐसे तीन इंच मार्क करना है। ये हमारा इलास्टिक का मार्जिन हो गया ऊपर की तरफ। तो तीन इंच को हम ऐसे ही सीधा सीधा मार्क कर लेंगे। अब हमें अपनी afghani salwar की लेंथ को मार्क करना है। तो लेंथ ना हमने यहाँ से मार्क करनी है, ये वाली मार्किंग से। ऊपर हमारा इलास्टिक का मार्जिन है और ये वाली मार्किंग से हमने अपनी लेंथ मार्क कर लेनी है नीचे की तरफ। तो जितनी भी आपको इसकी लेंथ रेडी करनी है ना, उससे आपने एक इंच कम मार्क करनी है। तो मुझे इसकी लेंथ जो है ना वो सैंतीस इंच रेडी करनी है, तो मैं यहाँ पे छत्तीस इंच को मार्क करूँगी। थर्टी सिक्स इंच को ना हमने इस तरीके से सीधा सीधा मार्क कर लेना है। तो अब हमें ना ऊपर वाले मार्क से नीचे आसन के लिए एक मार्क करना होता है। ये मार्क ना हमारे हिप के साइज़ के अकॉर्डिंग होता है। हिप का जो भी रेडी साइज़ होता है ना हमारे पास, उसे हमने फोर से डिवाइड करना होता है। तो यहाँ पे हमारे पास हिप का जो रेडी साइज़ है वो है फोर्टी सिक्स इंचज़। फोर्टी सिक्स को अगर हम फोर से डिवाइड करेंगे तो हमारे पास आंसर आएगा साढ़े ग्यारह इंच। तो साढ़े ग्यारह इंच को ना हमने यहाँ पे ऐसे मार्क कर लेना है। तो आसन का मार्क हमने कर लिया। अब हमें यहाँ से ना वेस्ट का मार्क करना है। तो वेस्ट का जो मार्क होता है ना वो भी हिप के साइज़ के अकॉर्डिंग ही होता है। उसके लिए भी हमें हिप के साइज़ को ना फोर से डिवाइड करना होता है। तो यहाँ पे अगर हमारा साढ़े ग्यारह इंच आया तो यहाँ पे भी हमने वेस्ट के लिए साढ़े ग्यारह इंच ही मार्क करना है। तो यहाँ पे भी हमने ऐसे साढ़े ग्यारह इंच को मार्क कर लेना है। अब हम इन दोनों मार्क को ना मिला लेंगे ऊपर तक। अगर ये वाला पार्ट आपका स्क्वायर में होगा ना तो आपकी प्लाजो की फिटिंग बिल्कुल परफेक्ट आएगी, कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी आपको। अब हमें ना यहाँ पे थाई के लिए मार्क करना होता है, जो यहाँ से ना लगभग दो या ढाई इंच ज़्यादा होता है। तो हमने यहाँ पे ढाई इंच ज़्यादा मार्क इस तरीके से कर लेना है। ये हो गया हमारा थाई के लिए मार्क। इससे आगे ना डेढ़ इंच हमें एक्स्ट्रा मार्जिन भी लेना होता है इस तरीके से। अब हम ना यहाँ से आसन की गोलाई को इस तरीके से मार्क कर लेंगे ऐसे। तो मैंने अपनी ये मार्किंग थोड़ी डार्क कर ली है ताकि आपको अच्छे से दिखाई दे। तो अब हमें नीचे की तरफ ना मोहरी का मार्क करना है। इसकी जो मोहरी जितनी आपने रेडी करनी है ना उससे आपने डबल यहाँ पे मार्क कर लेनी है। मान लीजिए अगर हमें छः इंच रेडी करनी है तो हम यहाँ पे बारह इंच को ऐसे मार्क कर लेंगे। और अगर आपको साढ़े छः इंच रेडी करनी है तो तेरह इंच को आप यहाँ पे मार्क कर लीजिए। मैंने यहाँ पे बारह इंच मार्क किया है। अब हम इन दोनों मार्क को ना ऐसे मिला लेंगे, मोहरी वाले मार्क को ऊपर थाई वाले मार्क से, और ये एक्स्ट्रा मार्जिन को ना हमने यहाँ से ऐसे मार्क कर लेना है। इन फ्यूचर अगर हमें थाई से ये लूज़ करने की ज़रूरत पड़े तो ये वाले मार्जिन से हम आसानी से इसे लूज़ कर सकते हैं। तो ऐसे हमारी ये afghani salwar यानी कि Afghani plazo की मार्किंग हो चुकी है। इस तरफ हमें कोई भी मार्किंग नहीं करनी है, सिर्फ एक ही सिलाई से हम इसे रेडी करेंगे। तो अब हम इसे अपनी मार्किंग के साथ साथ कट कर लेते हैं।
तो ऐसे हमारी ये afghani salwar ki cutting हो गई है। अब हम इसकी स्टिचिंग स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले ना हमें इसके आसन वाले पार्ट को स्टिच करना होता है, तो उसके लिए मैंने इसे ऐसे खोल के रख लिया है। बैक और फ्रंट दोनों को एक साथ ऐसे रखेंगे और यहाँ से ना इसकी आसन वाली सिलाई लगा लेंगे। तो आसन की सिलाई सिर्फ हमें यहीं तक लगानी है, बाकी की सिलाई हम बाद में लगाएंगे। और यहाँ से अब हम अपनी सिलाई को डबल कर लेंगे। तो ये देखिए, एक तरफ की आसन की सिलाई हमने यहाँ तक लगा ली है। अब हमने ना दूसरी तरफ वाले आसन को भी यहाँ तक स्टिच कर लेना है। तो दोनों तरफ के आसन हमने यहाँ तक ना ऐसे स्टिच कर लिए हैं। अब हम ना आसन को ऐसे सेंटर में ले आएंगे, इस तरीके से पकड़ेंगे अपनी afghani salwar को और आसन को ऐसे बीच में ले आएंगे। तो अब हमें ना इसकी मोहरी वाली साइड में प्लेट्स लगानी है। तो ये इसकी मोहरी वाली साइड है, ऐसे हमने इसे खोल के रख लिया है। अब हम इसमें ना छोटी छोटी प्लेट्स लगाएंगे इस तरीके से ना, ऐसे ऐसे उठानी है हमें छोटी छोटी प्लेट्स और इस तरीके से रफ स्टिच के साथ हमें इन्हें स्टिच कर लेना है। आपको प्लेट्स लगाते वक्त ये ध्यान में रखना है, जितनी भी आपको ये मोरी रेडी करनी है उतनी ही आपने सिर्फ इसमें प्लेट्स लगानी है। तो ऐसे हमने इसमें प्लेट्स लगा के ना एक साइड की मोहरी को ऐसे रेडी कर लिया है। अब हमने दूसरी साइड में भी ऐसे ही प्लेट्स लगा लेनी है। तो ये देखिए, दोनों तरफ हमने ऐसे प्लेट्स लगा ली हैं। अब हमें ना इसे नीचे से फोल्ड करना है। तो इसे नीचे से ना हमने कुर्ती वाले फैब्रिक के साथ फोल्ड करना है। तो ये मैंने अपनी कुर्ती वाले सेम फैब्रिक में से फैब्रिक कट किया है। ये फैब्रिक लगभग मैंने तीन इंच चौड़ा लिया है और लंबाई में ये उतना ही है जितनी हमें अपनी afghani salwar की मोहरी रेडी करनी है। इसकी उल्टी साइड पे ऐसे मैंने पेपर पेस्टिंग लगाई है और दोनों तरफ से इसे आधा आधा इंच ऐसे फोल्ड करके ना इस तरीके से प्रेस के साथ अच्छे से बिठा लिया है। ये लगभग एक इंच चौड़ा बॉर्डर मैंने ऐसे तैयार कर लिया। अब हम इस बॉर्डर को ऐसे खोल के रखेंगे और अपनी afghani salwar की मोहरी को ऐसे इसके बीच में दबाते हुए यहाँ पे हमें किनारी की सिलाई लगा लेनी है। तो एक तरफ से ना हमने इसे ऐसे नीचे से फोल्ड भी कर लिया है और देखिए कितनी अच्छी फिनिशिंग आई है इसमें, पीछे से भी देखिए, ये देखिए। तो अब हमने ना दूसरी साइड वाले पोंचे को भी ऐसे ही रेडी कर लेना है। तो ये देखिए, दोनों पोंचों को ना हमने ऐसे नीचे से फोल्ड कर लिया है। अब हमें ना इसे फिटिंग की सिलाई लगा लेनी है। तो एक तरफ की फिटिंग की सिलाई हमने ऊपर आसन तक ऐसे लगा ली है। अब हमने दूसरी तरफ की भी फिटिंग की सिलाई लगा लेनी है, वो नीचे से ही लगाएंगे हम पोंचे वाली साइड से।
तो ये देखिए दोनों तरफ हमने ऐसे फिटिंग की सिलाई लगा ली है। अब हमने जो आसन छोड़ा था ना उसे स्टिच करना है। तो उसके लिए ना हमने आसन को ऐसे करके पकड़ना है इस तरीके से, और ये जो मार्जिन है ना इसे हमने ना एक तरफ ऐसे फोल्ड कर लेना है इस तरीके से, और दूसरी तरफ वाले मार्जिन को ना इसके ऑपोजिट फोल्ड कर लेना है ऐसे। और यहाँ से ना हमने आसन वाली सिलाई लगा लेनी है। ये वाली सिलाई को ना ये वाली सिलाई से इधर वाली सिलाई से मिला लेना है। तो ये देखिए आसन को भी हमने ऐसे स्टिच कर लिया है। अब बस हमें ना इसमें सिर्फ इलास्टिक ही डालना है। तो इलास्टिक डालने से पहले ना हम ऊपर से इसे आधा इंच ऐसे फोल्ड करेंगे और यहाँ पे एक रफ स्टिच कर लेंगे। तो ऐसे हमने इसे ऊपर से फोल्ड भी कर लिया है। अब हमें इसमें इलास्टिक डालना है। तो इलास्टिक जो होता है ना वो हिप के साइज़ के अकॉर्डिंग ही लिया जाता है। हिप का जो भी आपके पास साइज़ है ना उसे आपने 10-12 इंच इलास्टिक कम कट करना है। तो यहाँ पे हमारे पास 46 इंचज़ था, तो ये मैंने लगभग 34 इंच का इलास्टिक कट किया है। अब हम इलास्टिक को ना इस तरीके से ऐसे करके पकड़ेंगे, ऐसे पकड़ेंगे और यहाँ पर 2-3 बार सिलाई लगा लेंगे ताकि ये टूटे ना। तो ऐसे हमने इलास्टिक पे सिलाई लगा ली है। अब हमने ना इलास्टिक को अपनी Afghani salwar के अंदर इस तरीके से रखना और ऊपर से ना सलवार को ऐसे फोल्ड कर लेना है। और यहाँ पे ना बिल्कुल सलवार के किनारे किनारे पे हमें सिलाई लगानी है, इलास्टिक के ऊपर नहीं। तो ऐसे इलास्टिक को बीच में रखते हुए ना हमने यहाँ पे किनारे की सिलाई लगा ली है। अब हम ना इलास्टिक को अच्छे से स्ट्रेच कर लेंगे, पहले इस तरीके से पकड़ के और फिर बाद में इस तरीके से, ताकि इलास्टिक अपनी जगह ले ले। तो ऐसे हमने इलास्टिक को भी स्ट्रेच कर लिया है। अब हमें ना बिल्कुल इसके बीच में एक सिलाई लगा लेनी है। इलास्टिक और सलवार को एक साथ पकड़ के खींचते हुए ना हमें ये सेंटर वाली सिलाई लगानी है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ऊपर की तरफ हमारा ये इलास्टिक भी डल चुका है और नीचे की तरफ इसका पोंचा भी देखिए कितना खूबसूरत रेडी हुआ है और देखिए कितनी अच्छी फिनिशिंग आई है इसकी मोहरी में। और ऐसे कितनी आसानी से हमारी ये Afghani salwar या Afghani plazo बनके तैयार हो गया है। ऐसे आप भी आसानी से अपनी Afghani salwar की cutting एंड स्टिचिंग कर सकते हैं। सिर्फ एक ही सिलाई से आपको इसको रेडी करना है। तो I hope आपको मेरे Afghani salwar की cutting एंड स्टिचिंग के सारे टिप्स समझ में आ गए होंगे और आपके बहुत ही काम भी आएंगे। तो मेरी ऐसी ही यूज़फुल वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को Subscribe ज़रूर करें और वीडियो को Like और शेयर भी ज़रूर करें। तो चलिए नेक्स्ट किसी और वीडियो के साथ मिलते हैं। Till then bye bye.